नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग UPPCL के दोस्तों जो प्रीवियस ईयर का कंप्यूटर का क्वेश्चन पूछा गया था उसका क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर देखेंगे। अगर आप लोग दोस्तों पेपर देने जा रहे हैं, ये जो नवंबर में स्टार्ट है तीन तारीख से, ठीक, तो आपके लिए दोस्तों ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि दोस्तों पिछले साल से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो आप लोग इसको जरूर देखिएगा। ठीक, देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों ये आपका 19 मार्च 2021 को दोस्तों जो पेपर हुआ था UPPCL का टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल TG2 का, ये फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है दोस्तों। इसको हम लोग देख सक देख लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये जो दिया गया है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कंप्यूटर के दोस्तों हम लोग यहाँ पर 50 क्वेश्चन देखने वाले हैं। यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है कि लिनक्स में प्रत्येक फाइल या निर्देशिका डायरेक्टरी को विशिष्ट रूप से पहचान करता यानी कि आइडेंटिफायर द्वारा पहचाना जाता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर है आइडेंटिफाई, यानी कि आइडेंटिफाई मतलब आई नोड, आई नोड से हम लोग क्या करेंगे, आइडेंटिफाई कर लेंगे। ठीक, तो आई नोड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा पहले का। चौथा, यूआरएल का फुल फॉर्म यहाँ पर पूछा गया है। तो यूआरएल का देखिए जो फुल फॉर्म होता है ये होता है आपका uniform resource locator. Option number यहाँ पर चौथा करेक्ट हो जाएगा, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से कौन 256 निबल्स के बराबर होता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर 256 निबल्स किसके बराबर होता है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। तो देखिए दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि एक निबल, ठीक, एक निबल बराबर होता है दोस्तों आपका यहाँ पर चार बिट के, ठीक, तो एक निबल बराबर होता है चार बिट के बराबर। और देखिए एक बाइट बराबर होता है आपका आठ बिट के, ठीक। और देखिए तो यहाँ पर एक चीज ये भी हो जाएगा, एक निबल, एक निबल बराबर, ये तो हो गया, सॉरी इसको यहाँ पर दो निबल करिए, ठीक, तो दो निबल बराबर होता है आपका यहाँ पर एक बाइट के बराबर, ठीक। तो यहाँ पर देखिए दो निबल बराबर हो जाएगा आपका एक बाइट के बराबर। यहाँ पर ये पूछा गया है कि दो सौ छप्पन निबल एक सौ अट्ठाईस बाइट के बराबर हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों दो निबल बराबर होता है एक बाइट के, ठीक। तो यहाँ पर दो सौ छप्पन का आधा कितना हो जाएगा, एक सौ अट्ठाईस बाइट हो जाएगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका तीसरे का दूसरा आंसर एक सौ अट्ठाईस बाइट। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर चौथा क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक त्रुटि मान नहीं है बल्कि एक विशेष मान है जिसे आप मैनुअली रूप से एक सेल में दर्ज कर सकते हैं ताकि यह इंगित किया जा सके कि आपके पास अभी तक आवश्यक मान नहीं है। तो देखिए दोस्तों, कभी भी आप लोगों को जब भी आप लोग सीट बनाते हैं, ठीक, तो कभी देखते होंगे कि आपको खाली स्पेस इस तरह से अगर देना पड़ता है तो वहां पर आप खाली स्पेस नहीं दे सकते हैं, तो उसके जगह पर आप लोग क्या करते हैं कि एन आब्लिक ए लिख देते हैं। ठीक, तो एन आब्लिक ए से मतलब क्या होता है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है। ठीक, तो यहाँ पर हैज एन आब्लिक ए यहाँ पर रहेगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ये करेक्ट हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पर तीसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक सीपीयू प्रोग्राम के निष्पादन के दौरान डेटा तक पहुंचने के लिए किसके साथ सीधे अंतःक्रिया यानी कि इंटरेक्ट करती है, तो यह रैम के साथ दोस्तों इंटरेक्ट करती है। ठीक, तो सीपीयू क्या होता है, रैम के माध्यम से ही इंटरेक्ट करती है। ठीक, डेटा तक पहुंचने के लिए रैम के साथ सीधे इंटरेक्ट करती है। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में चौथी रो और पांचवें कॉलम के मिलाप वाले सेल का एड्रेस क्या है। तो देखिए दोस्तों, सेल लिखने का तरीका मैं आपको बता दूं, जब भी, भी देखिए आप अंग्रेजी में लिखते हैं सेल और रो, ठीक, अंग्रेजी वर्णमाला में सी पहले आता है और आर बाद में आता है। सी मतलब यहाँ पर हो जाएगा कॉलम, आर मतलब रो। यहाँ पर जो पहला अक्षर रहेगा ये आपका कॉलम को बताएगा, ठीक, दूसरा अक्षर जो रहेगा आपका रो यानी कि पंक्ति को बताएगा। ठीक, तो कॉलम और पंक्ति। अब यहाँ पर देखिए, जैसे कि आप कोई भी पेपर प्रिंट आउट कराने जाते हैं, कहते हैं आपको किस में किस फॉर्मेट में कराना है, तो कहेंगे ए फोर साइज में या ए थ्री ए फाइव। तो यहाँ पर देखिए इसी तरह से इसको सेल को भी इंगित किया जाता है। तो सेल को दोस्तों यहाँ पर देखिए पहला हम लोग क्या लिखेंगे, कॉलम को लिखते हैं। तो कॉलम देखिए यहाँ पर कौन सा कॉलम है, तो कॉलम, तो कॉलम पांचवा है, तो पांचवें में पहला कॉलम देखिए हम लोग क्या लिखेंगे, अंग्रेजी में पांच कैसे आएगा, तो ए बी सी डी और ई आएगा। तो यहाँ पर कॉलम पहले लिखेंगे तो कॉलम ई हो गया। पंक्ति की बात लिखने की आई, पंक्ति है यानी कि रो, रो के आ गया यहाँ पर देखिए चौथी रो, चौथी रो को यहाँ पर देखिए हम लोग इस तरह से चार लिख देंगे। ठीक, तो ये हो जाएगा ई फोर, ई फोर यहाँ पर देखिए आपका सिक्स का पहला आंसर करेक्ट हो जाएगा ई फोर। सातवां क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक स्थानीय टेलीफोन नेटवर्क पर डिजिटल डेटा संचार संचारित करके इंटरनेट पहुंच एक्सेस प्रदान करता है। देखिए टेलीफोन नेटवर्क के माध्यम से जो डिजिटल डेटा संचारित होगा वह डेटा सब्सक्राइबर लाइन होता है। ठीक, तो डेटा सब्सक्राइबर लाइन यहाँ पर दूसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 में एक टेबल में बैंडेड रो और कॉलम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है। तो देखिए यहाँ पर बैंडेड रो या कॉलम में सम और विषम रो या कॉलम को दूसरे रंग के साथ प्रदर्शित किया जाता है, यही विकल्प यहाँ पर सही है। ठीक, देखिए यहाँ पर नौवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहे निम्नलिखित में से किसमें डेटा को बनाए रखने के लिए निरंतर ताजा या रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। तो देखिए डी रैम यानी कि डायनेमिक जो रैम होता है इसको दोस्तों रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है, ठीक। बाकी यस रैम को रिफ्रेश करने की उतना ज़्यादा आवश्यकता नहीं रहती है, ठीक। डी रैम को यहाँ पर क्योंकि ये डायनेमिक होता है इसलिए इसको रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। तो डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है डी रैम का फुल फॉर्म। एस रैम का होता है स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। अब देखिए यहाँ पर दस नंबर का क्वेश्चन करें, विंडोज सेवन के कितने संस्करण हैं जिसमें से प्रत्येक अलग अलग हैं लेकिन परस्पर व्याप्त समुच्चय के युक्त हैं, क्षमताओं के समुच्चय से युक्त हैं। तो देखिए विंडोज सेवन के टोटल दोस्तों छह संस्करण हैं। कितने संस्करण हैं? तो छह संस्करण हैं विंडोज सेवन के, ठीक। और ये परस्पर क्षमताओं के समुच्चय से युक्त रहते हैं। कैड का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो देखिए कैड का फुल फॉर्म है कंप्यूटर एडेड डिजाइन है। अब देखिए यहाँ पर है बारह नंबर क्वेश्चन के निम्नलिखित में से असंगत पहचानिए। तो देखिए यहाँ पर कह रहा है कि एस रैम है, डी रैम है और ई पी रोम है और मैग्नेटिक टेप है। तो ये तीनों दोस्तों, ये जो तीनों हैं ये आपके दोस्तों प्राइमरी मेमोरी है, ठीक, प्राइमरी मेमोरी है। जबकि मैग्नेटिक टेप जो है दोस्तों ये आपका सेकेंडरी मेमोरी है, ठीक। तो यही आपका अलग है मैग्नेटिक टेप। तेरह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में सेल की सामग्री को डिलीट करने के लिए निम्न में से कौन सा एक वैध तरीका है, नहीं है। तो सेल की सामग्री को डिलीट करने का वैध तरीका नहीं है यहाँ पर पूछा गया है। तो देखिए दोस्तों अगर आप किसी भी सेल की सामग्री को डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, पहले तो उस सेल को सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक, उसके बाद बैक स्पेस दबा देंगे तो भी वो डिलीट हो जाएगा। अगर हम लोग दोस्तों सेल पर राइट क्लिक करें और क्लियर कंटेंट पर करें तब भी वो हमारा डिलीट हो जाएगा। और सेल का अगर हम लोग चयन कर लें और डिलीट कुंजी पर क्लिक कर दें तो भी हमारा डिलीट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर रिमूव वाला ऑप्शन नहीं रहेगा, तो सेल पर राइट क्लिक करें और रिमूव का चयन करें, ऐसा नहीं है, ठीक। तो यहाँ पर चौथा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है किसी वेब पेज के लिंक, छवि या चिन्ह आइकन को क्या कहा जाता है जो किसी दूसरे वेब पेज से जुड़ा होता है। तो देखिए जब भी किसी पेज, ऐसे बहुत सारा यूआरएल देखे होंगे, वेब पेज के लिंक, छवि या चिन्ह आइकन को हम लोग उसको बोलते हैं दोस्तों हाइपर लिंक। यानी कि जिस कोई ऐसे लिंक दिया अगर है, कुछ भी लिखा है और उस पर क्लिक करेंगे तो आपको दूसरे पेज पर लेकर चला जाता है, तो हमारा हाइपर लिंक कहलाता है, ठीक। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि प्रत्येक माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फाइल को क्या कहा जाता है। तो देखिए प्रत्येक माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फाइल को हम लोग दोस्तों वर्कबुक कहते हैं।
अब देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन है कि डेटा संचार को नियंत्रित करने वाले नियमों के एक समुच्चय को क्या कहा जाता है? तो देखिए डेटा संचार को नियंत्रित करने वाले नियमों के समुच्चय को हम लोग प्रोटोकॉल कहते हैं। अब सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल फंक्शन का मान क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर कह रहा है सीधे कि आपको जोड़ने की बात कह रहा है कि सम करिए किसका, वन और टू का, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा थ्री, करेक्ट आंसर हो जाएगा थ्री। अठारह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सार्वजनिक नेटवर्क में एक निजी नेटवर्क का विस्तार करता है? तो देखिए सार्वजनिक नेटवर्क में एक निजी नेटवर्क का जो विस्तार करता है वो रहता है हमारा वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। तो वर्चुअल जो प्राइवेट नेटवर्क होता है ये क्या करता है कि जो भी सार्वजनिक नेटवर्क रहते हैं उसमें दोस्तों निजी नेटवर्क का भी विस्तार करता है, तो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि कंप्यूटर की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है जो इसे बिना किसी मानवीय हस्तक्षेप के कोई कार्य करने में सक्षम बनाती है? तो ये रहेगा दोस्तों आपका स्वचालन, ठीक, यानी कि ऑटोमेटिक जो होता है ये ऑटोमेटिक क्या होता है, बिना मानवीय हस्तक्षेप को कार्य करने में सक्षम बनाती है, ठीक। तो यहाँ पर तीसरा स्वचालन यानी कि ऑटोमेटिक करेक्ट आंसर हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन है कि यदि आप एक विंडो को बंद किए बिना अस्थायी रूप से स्क्रीन से बाहर आना चाहते हैं तो आप लोग किसका प्रयोग करेंगे? तो देखिए अगर आपको स्क्रीन से बाहर आना है अस्थायी रूप से विंडोज को बंद किए तो वहां पर हम लोग मिनिमाइज का जो बटन रहता है उस पर यानी कि क्लिक करेंगे। देखेंगे ऐसे साइड में यहाँ पर इस तरह से ऐसे माइनस का चिन्ह रहता है तो ये मिनिमाइज का रहता है, ठीक। और एक चिन्ह है दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरह से रहता है, आप लोग देखेंगे कोने साइड में इस तरह से, ठीक। तो ये आपको मैक्सिमाइज का ऑप्शन रहता है एक। तो ये हो गया दोस्तों यहाँ पर मिनिमाइज आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मिनिमाइज बटन। अब देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प व्यक्तियों के समूह के लिए पत्र और ईमेल या लेबल या लिफाफे बनाने और उन्हें प्रिंट करने की अनुमति देता है? तो देखिए जो प्रिंट करने की अनुमति देगा वो रहेगा दोस्तों आपका मेल मर्ज, ठीक। अब देखिए बाईस नंबर क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2016 में है, निम्नलिखित में से किस मेनू आइटम का उपयोग विभिन्न प्रस्तुति या प्रेजेंटेशन व्यू, अच्छा यहाँ पर दोस्तों व्यू की बात किया है तो व्यू यानी कि देखने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, तो व्यू का ही प्रयोग करेंगे। यहाँ पर तीसरा करेक्ट आंसर हो जाएगा व्यू। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में निम्नलिखित में से कौन वैध सेल एड्रेस नहीं है? तो देखिए जो वैध सेल एड्रेस नहीं है वो दोस्तों है ये वाला, ठीक।
चौबीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मौजूदा माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में एक नई स्लाइड जोड़ने का कीबोर्ड शॉर्टकट की क्या है? तो देखिए यहाँ पर एक चीज ध्यान दीजिएगा, जब कहेगा पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड जोड़ना है, ठीक, तो जब जोड़ना है नई स्लाइड, ठीक, यहाँ पर हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, तो कंट्रोल प्लस एम का प्रयोग करेंगे नई स्लाइड के लिए। और एक होता है दोस्तों कंट्रोल, कंट्रोल प्लस एन रहता है, इसका प्रयोग दोस्तों हम लोग किसको, तो नई फाइल को जो, तो नई फाइल या डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पर नए डॉक्यूमेंट को जोड़ने के लिए करते हैं, ठीक, यहाँ पर हो जाएगा नया डॉक्यूमेंट जोड़ने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, तो control plus N, control plus M नया स्लाइड जोड़ने के लिए करेंगे। या नया डॉक्यूमेंट शुरू करने के लिए हम लोग कंट्रोल प्लस एन, नया स्लाइड शुरू करने के लिए कंट्रोल प्लस एम का प्रयोग करेंगे, ठीक। तो अब 25 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी किसी अनुच्छेद या पैराग्राफ के पहले अक्षर को कई लाइनों में फैलाता है? फैलाने का काम दोस्तों देखिए यहाँ पर पूछा गया है। तो देखिए अनुच्छेद यानी कि पैराग्राफ को पहले अक्षर को कई लाइनों में जो फैलाता है वो रहता है ड्राइव ड्राप कैप, ठीक, तो ड्राप कैप हो जाएगा। 26 नंबर क्वेश्चन कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट के पहले सेल का पूर्ण एड्रेस क्या होता है? तो देखिए पहले सेल का देखिए जो एड्रेस वर्कशीट के पहले सेल का एड्रेस होता है दोस्तों ए वन, ठीक, ए वन होता है। लेकिन दोस्तों अगर आप इसके पहले अगर आप लोग डॉलर का यहाँ पर साइन इस तरह से अगर बना देते हैं तो ये हो जाता है एब्सोल्यूट सेल हो जाता है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए नॉर्मल एड्रेस तो यहाँ पर दिया नहीं गया है, तो एब्सोल्यूट एड्रेस ही है यहाँ पर हम लोग टिक करेंगे। तो बस क्या होता है कि जो भी आपका सेल रहेगा, ठीक, जैसे कि यहाँ पर पहला अक्षर क्या रहेगा, ये आपका, ये आपका रहेगा कॉलम, दूसरा क्या रहेगा, ये रो रहेगा। तो कॉलम और रो इनके पहले अगर डॉलर वाला ये जो साइन लगा देते हैं तो ये हमारा एब्सोल्यूट सेल हो जाता है, ठीक। तो ये हो गया दोस्तों इसके बारे में। अब 27 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सेल की सामग्री को एडिट करने के लिए कौन सी फंक्शन कुंजी दबाएं। तो देखिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सेल की सामग्री को एडिट करना है, तो सामग्री को एडिट करने के लिए हम लोग F2 का प्रयोग करेंगे, ठीक। फंक्शन कुंजी जो F2 रहता है इससे क्या होगा कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सेल की सामग्री को हम लोग एडिट कर सकते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 के पेज सेटअप समूह में निम्न से कौन सा मार्जिन नहीं होता है। तो देखिए दोस्तों एक तो आपका नॉर्मल रहता है, नैरो, वाइड और एक मिरर्ड, ठीक, तो मिरर्ड मार्जिन होता है। एक तो नॉर्मल, नैरो, वाइड और मिरर होता है, जबकि फ्रेम्ड मार्जिन नहीं होता है, ठीक। तो यहाँ पर इसका सी सॉरी दूसरा आंसर करेक्ट हो जाएगा फ्रेम्ड।
29 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कंप्यूटर नेटवर्क को वैश्विक संग्रह के रूप में परिभाषित किया जाता है, जो कि राउटर नामक उपकरणों द्वारा एक दूसरे से जुड़े होते हैं और डेटा संचरण या ट्रांसमिशन के लिए प्रोटोकॉल के एक समान समुच्चय का उपयोग करते हैं। तो देखिए राउटर, राउटर जहां भी रहेगा दोस्तों इंटरनेट प्रोवाइड करने का काम करेगा, तो यहाँ पर इंटरनेट हो जाएगा। तीस नंबर क्वेश्चन है कि कौन से एक माध्यमिक विंडो जो उपयोगकर्ताओं को एक कमांड करने की अनुमति देती है और उपयोगकर्ताओं से एक प्रश्न पूछती है या उपयोगकर्ताओं को जानकारी प्रदान करती है। तो ये रहेगा दोस्तों आपका डायलॉग बॉक्स। तो डायलॉग बॉक्स में दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, कोई चीज अगर इंटर करेंगे तो उसके बारे में आपको जानकारी मिलेगा, या फिर वो आपसे डाटा कलेक्ट करेगा, यानी कि आप उससे पूछेंगे तो वो आपको जो भी जानकारी रहेगी वो आपको प्रदान करेगा। तो डायलॉग बॉक्स होता है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोकॉल टीसीपी या आईपी नेटवर्क पर ईमेल सर्वरों के बीच संदेशों के आदान प्रदान को संभालता है? तो रहता है दोस्तों सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ठीक, तो simple mail transfer protocol S M T P हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब देखिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि एम एस वर्ड दो हज़ार सात के संबंध में कौन से कथन सही हैं। तो देखिए कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट में पेज लेआउट मेनू में नॉर्मल नामक एक मार्जिन होता है, ये तो ऊपर पहले ही आया कि नॉर्मल नामक मार्जिन, ठीक। और एक समय में एक से अधिक माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट देखे जा सकते हैं और उन सभी को एक साथ एडिट भी किया जा सकता है। ये गलत है, एक साथ सभी को एडिट नहीं किया जा सकता, तो यहाँ पर दूसरा गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर चौथा करेक्ट हो जाएगा, पहला सत्य है दूसरा असत्य है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सेवन का A S C I I code इतना है तो आठ का A S C I I code क्या होगा? तो A S C I I मतलब American standard code for information interchange होता है इसका फुल फॉर्म। और इसका जो कोड होगा दोस्तों आठ का वो होगा zero zero one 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 zero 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 होगा। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट की शुरुआत में इंसर्शन पॉइंट को स्थानांतरित करने के लिए किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? तो देखिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की शुरुआत में इंसर्शन पॉइंट को स्थानांतरित करना है तो इसके लिए हम लोग कंट्रोल प्लस होम का प्रयोग करते हैं। ठीक, तो ये हो गया दोस्तों इसके बारे में। अब देखिए एम फ्लॉप्स क्या है, तो देखिए एम फ्लॉप्स ये देखिए इसका मेन काम होता है दोस्तों कि जो भी सीपीयू रहता है इसकी गति को मापने का काम करता है एम फ्लॉप्स। ठीक, तो ये हो गया दोस्तों एम फ्लॉप्स। एम फ्लॉप्स का अगर हम लोग दोस्तों अगर फुल फॉर्म में जाने तो ये रहता है दोस्तों mega floating point operations per second. ठीक, तो mega floating point operations per second होता है इसका फुल फॉर्म।
और इसका प्रयोग किसके लिए करते हैं? तो कंप्यूटर की जो सीपीयू रहती है उसकी गति को मापने के लिए हो मापने के लिए हम लोग एम फ्लॉप्स का प्रयोग करते हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि मई 2019 तक की अवधि तक विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का नवीनतम संस्करण क्या है? तो देखिए दोस्तों, मई 2019 तक की अवधि तक विंडोज 10 का ये नवीनतम संस्करण था, ठीक। अब देखिए विंडोज 10 जो था ये दोस्तों कब आया था, तो एक चीज मैं बता दूं तो विंडोज 10 जो था ये आपका 2015 में आया था, ठीक। और देखिए इसका इसके बाद ये क्या हुआ कि 2019 में, ठीक, 2019 तक ये लगभग समझिए रहा। और इसके बाद क्या हुआ कि इसके बाद इसका नया संस्करण आ गया, ठीक। कब इसका नया संस्करण आया तो देखिए 18 मई 2021 को इसका नया संस्करण आया, ठीक। और ये, ये जो नया संस्करण 18 मई 2021 को आया, ये आया इक्कीस एच वन से, एच वन नाम से, ट्वेंटी वन एच वन के नाम से, ठीक। क्योंकि ये 2021 में आया है तो एक ट्वेंटी वन हो गया एच वन नाम से, ठीक। तो विंडोज टेन 2015 में आया, ये हो गया। अब देखिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन इंटरनेट पर एक समय के प्रति संवेदी सेवा है? तो एक समय के प्रति संवेदी जो सेवा है वह इंटरनेट टेलीफोनी। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट की पहली कॉलम का लेबल क्या है? तो देखिए दोस्तों कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्कशीट की जो पहली कॉलम, यहाँ पर मैंने आपको पहले भी बताया है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में पहली कॉलम और पहले, पहले तो देखिए आपको इस तरह से कॉलम और रो, पहले अंग्रेजी के पहले अक्षर पहला सी आएगा फिर आएगा, तो सी मतलब आपका पहले कॉलम आता है, ठीक, पहले कॉलम आएगा फिर दूसरे में आपका रो आएगा, ठीक। अब इसमें जैसे कि आप कोई भी चीज़ प्रिंट कराने जाते हैं तो इस तरह से उसका साइज लिखा रहता है, जैसे कि ए फोर साइज। तो इसी तरह से इसको दोस्तों सेम इसी टाइप का माइक्रोसॉफ्ट जब एक्सेल वर्कशीट यूज करेंगे तो उसमें भी इसी तरह से यूज किया जाएगा। तो ए से क्या हो जाएगा आपका कॉलम बताएगा, तो पहली कॉलम आपका ए रहेगा। अगर रो की बात करें तो यहाँ पर पहली रो की अगर पहला यहाँ पर रो तो वन से स्टार्ट होता है, ठीक। तो पहला कॉलम ए से, दूसरा कॉलम आपका बी से, तीसरा कॉलम आपका सी से स्टार्ट होता है, चौथा कॉलम आपका डी से स्टार्ट होता है, ठीक। रो की बात करें तो पहला रो आपका वन से स्टार्ट होता है और दूसरा रो यहाँ पर दो से, तीसरा रो यहाँ पर तीन से, चौथा रो यहाँ पर चार से स्टार्ट होता है, ठीक। तो इसी तरह से यहाँ पर ये आपका जोड़ा बन जाएगा, पहले वाले का ए वन, फिर यहाँ से ये हो गया पहले वाले का ए वन। तो ए वन यहाँ पर यानी कि पहले वाले कॉलम का ही मात्र पूछा गया था, तो कॉलम का आपका दोस्तों आ जाएगा ये वाला, ये आपका है कॉलम का और ये है आपका पहले रो का।
ठीक, यस रैम में यस किसको बताता है? तो यस रैम का स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी है, तो स्टैटिक हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। अब देखिए यहाँ पर 40 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के संदर्भ में मैक्रो का क्या अर्थ है? तो मैक्रो का अर्थ है कि मैक्रो कमांड और निर्देशों की एक श्रृंखला है जिन्हें आप किसी कार्य को स्वचालित रूप से पूरा करने के लिए एकल कमांड के रूप में एक साथ ले जाते हैं। ठीक, इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, कंप्यूटर प्रणाली के संबंध में गीगो का फुल फॉर्म क्या है? तो देखिए गीगो का फुल फॉर्म है गार्बेज इन गार्बेज आउट। तो गीगो का फुल फॉर्म है गार्बेज इन गार्बेज आउट। चौबीस नंबर सॉरी बयालीस नंबर क्वेश्चन है, कौन सी एक वैध नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं है? तो जो एक वैध नेटवर्क टोपोलॉजी नहीं है वो है आपका रैंडम। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन तिरालीस नंबर का क्या है, निम्नलिखित में से कौन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सूत्र का मान क्या होगा? हालांकि यहाँ पर दोस्तों ये क्वेश्चन अधूरा है तो इसको हम लोग छोड़ देते हैं। यहाँ पर इसको कुछ फार्मूला यहाँ पर इसको देना चाहिए था, फिर इसको सॉल्व करते हैं तो ये 26 आता, वहाँ पर कंप्लीट नहीं है। वर्तमान में ना दिख रही जानकारी देखने के लिए विंडोज की सामग्री को स्थानांतरित करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? यहाँ पर इसके कहने का मतलब ये है दोस्तों, अगर आप लोग दोस्तों जब भी आप लोग ऑनलाइन एग्जाम देते होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि कोई क्वेश्चन ऐसा रहता है कि काफ़ी बड़ा होता है, तो जब बड़ा रहता है तो आपका पूरा क्वेश्चन पूरे स्क्रीन पर नहीं आ पाता है। तो जब स्क्रीन पर नहीं आता है तो जो रोलर लगा रहता है स्क्रॉल बार आपके माउस पर, उसकी सहायता से आप लोग उसको घुमा करके नीचे करके और जो भी नीचे मटेरियल रहता है आप लोग उसको पढ़ते हैं। तो वही चीज रहता है दोस्तों स्क्रॉल बार, यानी कि वर्तमान में जो नहीं दिख रहा है उसको देखने के लिए हम लोग स्क्रॉल बार का प्रयोग करते हैं। ठीक, पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि विंडोज टेन को किस वर्ष जारी किया गया था? ये मैंने आपको पहले ही बताया है ऊपर, विंडोज टेन को वर्ष 2015 में इसको जारी किया गया था। सत्य और असत्य कथन को पहचाने, कह रहे हैं विनजिप कोई कंप्रेशन नहीं करता है, ये गलत है। लाइनक्स एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ये सत्य है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीसरा करेक्ट हो जाएगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से एक अनुप्रयोग परत एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल नहीं है? तो यह है आपका दोस्तों टीसीपी। ठीक, तो एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल टीसीपी नहीं है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में किसी रो के अंतिम सेल में जाने के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है? तो यह दोस्तों अंतिम सेल में जाने के लिए कंट्रोल प्लस राइट एरो। क्या करेंगे, पहले कंट्रोल दबाएंगे प्लस हम लोग राइट एरो जो इस तरह से रहता है उसको क्लिक करेंगे। ठीक, तो राइट एरो पे, तो ये क्या करेगा, हमें किसी रो के अंतिम सेल में पहुंचा देगा। उनचास नंबर क्वेश्चन है, किसे दुनिया का पहला कंप्यूटर नेटवर्क माना जाता है? तो दुनिया का पहला कंप्यूटर नेटवर्क अर्पानेट को माना जाता है। ठीक, तो अर्पानेट दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा।
अर्पानेट। पचास नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर कह रहा है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 के मेनू बार में कौन सा टैब वर्ड डॉक्यूमेंट में अशुद्धि जांचने, टिप्पणी करने, परिवर्तन करने और उनकी तुलना करने की सुविधा प्रदान करता है? तो रहता है आपका दोस्तों रिव्यू। तो यहाँ पर आपका दूसरा आंसर करेक्ट हो जाएगा रिव्यू। ठीक, अब देखिए दोस्तों जो भी स्टूडेंट हैं जिनको भी इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है आप लोग objective centre dot in official website को विजिट करिएगा। विजिट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको मिल जाएगा पेपर का सेक्शन, सबसे ऊपर पेपर का, या तो इस पर आप लोग क्लिक करें या फिर दोस्तों होम पेज पर नीचे जाएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको मिलेगा प्रीवियस पेपर का एक सेक्शन दिखेगा। तो इस प्रीवियस वाले पेपर पर जाएंगे तो नीचे मिल जाएगा UPPCL TG2 previous year question paper 2021। यहाँ से जाके दोस्तों आप अपना क्वेश्चन पेपर और पीडीएफ सब कुछ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और आप लोगों के लिए दोस्तों यहाँ पर एक टेलीग्राम ग्रुप भी बना दिया गया है जो कि दोस्तों Objective Center नाम से है, आप लोग इसको जरूर देखिएगा। देखिए यहाँ पर ये जो Objective Center नाम से है, यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको पीडीएफ मिल जाएगा Objective Center का। Objective Center Telegram चैनल पर सर्च करेंगे तो यहाँ पर भी मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.